Hinduism का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है नॉन अटैचमेंट और Brahmastra movie में हमें क्या दिखाया गया है?
तेरा इश्क है पिया।
तो और भाई क्या हालचाल? तो आज हम लोग बात करने जा रहे हैं एक ऐसी मूवी के बारे में जिसके लेके लोगों के दो ओपिनियन है। एक, ये एक one of a kind movie है जो कि कभी आज तक बॉलीवुड में बनी नहीं है, जिसका वीएफएक्स टॉप नॉच है और क्या क्या। दूसरा, ये एक बहुत बकवास मूवी है जो हिंदू कल्चर का मजाक उड़ाती है। मैं आपको बता दूं, मैं पहले तो दोनों ही कैटेगरी में बिलोंग नहीं करता हूं। प्लीज़ ये मत सोचेगा कि मैं इस पे वीडियो बना रहा हूं, इसका मतलब ये है कि मैं ये बोलता हूं कि बहुत घटिया मूवी है। इनफैक्ट मेरा मानना है कि बहुत अच्छी मूवी थी, कुछ इसके criticism थे जैसे डायलॉग और स्क्रिप्ट को लेके, बट फिर भी ये मूवी बॉलीवुड के लिए बहुत जरूरी थी और क्या कमाल के वीएफएक्स थे और शाहरुख खान का सीन की तो बात ही नहीं की जा सकती है। तो बिल्कुल भी मत सोचिए कि मैं इसका मजाक उड़ाने वाला हूँ। बस मेरा एक स्टेटमेंट, एक क्लेम है कि Brahmastra is not based on Hindu mythology. चलिए शुरू से वीडियो पूरा देखिएगा ताकि आपको पता चले कि मेरे क्लेम पे कुछ सत्यता भी है कि मैं ऐसे ही बोल रहा हूँ। Brahmastra movie की थोड़ी हिस्ट्री में जाते हैं और पता करते हैं कि भाई ऐसा सही में कुछ मैं बोल रहा हूँ कि बस कुछ बना के व्यूज़ के लिए बोल रहा हूँ। ये जवानी है दीवानी जैसे ही खत्म हुई थी उसके कुछ समय बाद ही I guess announce हो गया था Brahmastra movie का। उस समय मूवी का नाम ड्रैगन था और उसमें लीड रणबीर कपूर ही प्ले करने वाले थे। फिर धीमे धीमे स्टार कास्ट बढ़ी, अमिताभ बच्चन आए, आलिया भट्ट आई और भी लोग इससे जुड़े। बट ये आपका जानने वाली बात है कि पहले अयान मुखर्जी ने खुद कहा है इसका मेन मतलब था रूमी से। रूमी कौन है? एक थर्टीन सेंचुरी के इस्लामिक स्कॉलर जिन्होंने बहुत अच्छे अच्छे कोट्स दिए हैं, उनसे मतलब था इस मूवी का। और रणबीर कपूर का जो कैरेक्टर था शिवा, वो पहले रूमी कहलाता था। अब चलिए मैं बात करता हूँ थोड़ा डिटेल्स में कि क्यों ऐसा है कि Brahmastra Hindu mythology पे नहीं बेस्ड है। सेंट्रल फिलोसफी Hinduism की क्या है? आप एक कार्मिक बंधन में फंसे हुए हो और आपका गोल है इस लीबर्थ यानी कि बार बार जन्म लेने के साइकिल से मोक्ष पाना, यानी कि इस पूरे जो आप फंस गए हो उससे फ्री हो जाना। अब इससे फ्री कैसे हो गया आप? जब आप कई ड्यूटीज़ करोगे, सही गुड डीड्स करोगे, और भी बहुत तरीके हैं जो कि Hinduism का एक वीडियो हो जाएगा टोटली। बट गीता के अकॉर्डिंग एक तरीका है नॉन अटैचमेंट, मतलब चीज़ों से आप अटैच मत हो, बिना अटैच लिए काम करो, बिना अटैच हुए काम करो। इसका एक सबूत भी मिलता है चैप्टर थ्री वर्स नाइनटीन में, जो गीता का श्लोक है। मैं उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन यहाँ पे लगा देता हूँ और पढ़ता हूँ। Therefore, always perform actions which should be done without attachment, for by performing action without attachment, man attains the supreme. Man यानी कि आप या मैं, सुप्रीम यानी कि गॉड यानी कि विष्णु या फिर कृष्णा। सो, और यहीं पे हो रहा है मोक्ष पाना, भगवान से मिल जाना को अभी समझते हैं कि इसका मतलब मोक्ष होता है। तो ये मेन फिलोसफी है Hinduism की, यानी कि Hinduism का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है नॉन अटैचमेंट। और Brahmastra movie में हमें क्या दिखाया गया है?
केसरिया तेरा इश्क है पिया।
अब रूमी की बात करते हैं कि रूमी का एक कोट की बात करते हैं, जैसे गीता के एक श्लोक की बात की, रूमी ने भी एक कोट दिया था, उसकी बात करते हैं। Love is a bridge between you and everything. अब इसमें इंपॉर्टेंट क्या है? लव। लव यानी प्यार, यानी कि मोहब्बत। मोहब्बत जो कि उर्दू वर्ड है और रूमी ने लिखा है, तो उसी से थोड़ा इसका कनेक्शन बैठाइएगा। मोहब्बत जो ब्रिज होता है आपके और सबके बीच में। अब आपको दोनों में कुछ भी सिमिलरिटी नज़र नहीं आ रही होगी, बहुत दूर दूर है दोनों फिलॉसफी, सही कौन सी गलत कौन सी बात ही नहीं कर रहे हैं, बट दूर है दोनों फिलॉसफी। अब Brahmastra movie के क्रक्स पे आइए तो क्रक्स क्या था, और स्पॉइलर फॉर Brahmastra, लास्ट में शिवा की पूरी पावर अनलॉक हो जाती है और फायर को कंट्रोल करने लगता है। क्यों? क्योंकि वो सेक्रीफाइस करने के लिए राजी होता है ईसा के लिए। तो यहाँ पे ईसा क्या है? शिवा का प्यार। अब इसी को रूमी के कोट के साथ थोड़ा सा सिमिलरिटी बैठाइए तो love is a bridge between you and everything. Shiva यहाँ पे हो गया यू, यानी कि मान लीजिए वो शिवा यू है, और एवरीथिंग हो गया जो उसकी अनलिमिटेड पावर थी, और ईसा हो गई लव। तो ये पूरी तरह से फिलॉसफी रूमी की ही है अभी भी। और एक और अगर एग्जांपल दूँ मूवी में, जो माया होता है जो खून के सहारे से उसी को दिखता है, ऐसा कहीं भी हिंदू फिलॉसफी में नहीं था। तो ये कहीं से भी रिलेटेड नहीं था Hinduism से, पूरी तरह से आपका रूमी की फिलॉसफी बेस्ड था, बट इसका नाम बदल दिया गया था। मेरा तो सवाल सिंपल है, जब आप रूमी की फिलॉसफी पे मूवी बना रहे हो तो इसका नाम Brahmastra क्यों रख दिया? मतलब जरूरी थोड़ी ना था कि आप वही पूरा अस्त्रों का जो आप जो इंटरप्रिटेशन दिखा रहे हो वो दिखाओ, आप ड्रैगन ही दिखाओ कि शिवा के शरीर से निकल रहा है, बहुत अच्छा लगेगा देखने में विजुअल विजुअली वो भी। बट पता नहीं इन्होंने क्यों नाम चेंज कर दिया। वजह एक मैं, मैं जाना नहीं चाहता हूँ, वो जो भी मेकर्स की वजह रही हो, मैं उतना बड़ा प्रोड्यूसर तो हूँ नहीं कि इसके बारे में कुछ बोल सकूँ, बट हाँ आप पुराने वाला नाम रखते हैं क्योंकि इससे आप दोनों ही ऑडियंस के साथ कंफ्यूज कर लो ना। मतलब जो कुछ लोग रूमी की फिलॉसफी को पसंद करते हैं, कुछ लोग हिंदू कल्चर की फिलॉसफी को पसंद करते हैं, तो आप दोनों की ऑडियंस के साथ धोखा कर लो क्योंकि आप ढंग से ना रूमी की फिलॉसफी दिखा पाए ना हिंदू की फिलॉसफी दिखा पाए। अगर आपने ये वीडियो अब तक देखा है तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आपने मेरे पॉइंट को सुनने का पूरा प्रयास किया, और आगे भी ऐसे ही मूवी के Metaphors आपको मिलते रहेंगे जैसा कि चैनल का नाम है। और बहुत बहुत धन्यवाद आपका।